खबरों का सिलसिला जाट महाकुंभ में रामेश्वर डूडी द्वारा दिए गए बयान के बाद डूडी चर्चाओं में है। रामेश्वर डूडी ने जाट महाकुंभ में जाट सीएम बनाने की मांग उठाई और Rajasthan में जातिगत जनगणना की मांग की। रामेश्वर डूडी से खास बातचीत की हमारे संभाग प्रभारी रवि बिश्नोई ने।
मंत्री पूर्व नेता प्रतिपक्ष रामेश्वर डूडी हमारे साथ हैं। डूडी साहब एक मंथन से गुजर के आए हैं, आपके समाज का एक मंथन हुआ है Jaipur में, काफी बड़ा मंथन बताया जा रहा है। मंथन से क्या निकल के सामने आया?
देखो, Rajasthan के अंदर जाट समाज का महाकुंभ था पाँच तारीख को। उस महाकुंभ के अंदर पूरे Rajasthan के कोने कोने से गांव, ढाणी और खेत तक समाज के लोग आए थे। उनमें बैठकर उन्हें समाज की कुरीतियों को ख़त्म करने के लिए, उनकी बुराइयों को ख़त्म करने के लिए, एक हमारे यूथ को नई दिशा दिखाने के लिए, समाज का एक नया निर्माण करने के लिए और समाज के विकास और उत्थान की हमने चर्चा करी, उस पर चिंतन किया, मंथन किया। आने वाले समय के अंदर नो डाउट हमारा जो महाकुंभ हुआ, समाज की बहुत बड़ी मीटिंग हुई, करीब पाँच लाख हमारे लोग उसमें आए थे। उनमें बैठ के और समाज के जो अग्रणी लोग हैं उन्होंने आचारों का आदान प्रदान किया। उसमें समझता हूँ कि एक चिंतन और मंथन से एक अमृत निकल के आया।
हम्म।
वो अमृत आने वाले समय के अंदर समाज को उन विकास की ऊंचाइयों पर ले जाएगा, समाज को मजबूती देगा, समाज को शक्ति देगा, समाज को एकता और संगठन देगा।
हम्म। आप किसान कौम से हैं, इस कौम से अब आईएएस भी बन रहे हैं, आईपीएस भी बन रहे हैं, Politics में भी जा रहे हैं। आप जैसे कद्दावर नेता भी हैं जो कांग्रेस तो रीढ़ की हड्डी रही है आपका समाज कांग्रेस की। आपने कल स्टेटमेंट भी एक दिया कि हम सबको मजबूत रहना चाहिए, नंबर एक की कुर्सी, कहीं ना कहीं सीएम पद की ओर इशारा है।
देखो, ऐसा है, मैं बताऊं आपको कि समाज की लंबे समय से मांग है। जब देश आज़ाद हुआ, आज़ादी में जाट समाज का बहुत बड़ा रोल था। आपने देखा होगा कि मैंने एक बात कही थी कि हमारे एक बहुत बड़े इतिहासकार हुए थे ठाकुर देसराज।
हम्म।
उन्होंने सौ साल पहले जाटों को, जाटों का इतिहास लिखा था। उस जाटों के इतिहास के अंदर एक रणमल राजा हुआ करते थे, वो जाट समाज से थे और बड़े पराक्रमी और बड़े वीर और तेजस्वी ये वो राजा रहे।
हम्म।
उस वक्त में आसपास के राजाओं ने, सारों ने इकट्ठा होके और एकता के साथ में राजाओं ने और उनकी सेना ने एक साथ धावा बोला था।
हम्म।
उस टाइम में रणमल राजा ने, उन्होंने एक रणखंभ ठोका था, क्योंकि जब समाज पे जब विपत्ति आती है उस टाइम में रणखंभ ठोका जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने उस वक्त में रणमल जी जो महाराज थे उन्होंने रणखंभ ठोका और उसमें वो विजयी हुए। उसके बाद में जब जो रणथंबोर जो किला है वो पूरे देश और दुनिया के अंदर फ़ेमस है।
हम्म।
आज वहाँ टाइगर सेंचुरी है पूरे वर्ल्ड के अंदर पूरे देश के अंदर वो फ़ेमस है।
हम्म।
तो उस वक्त में जो रणथंबोर जो किला बना वो उनके नाम से बना।
हम्म। मतलब उस वक्त में रणथंबोर बना।
उसके नाम से बना। आज
आज का रण जो है उसमें रामेश्वर डूडी रण थोप रहे हैं, कहीं न कहीं वो किला वो खंबा थोप रहे हैं। एक और मैं मैं जो, जोड़ूं, रायपुर अधिवेशन में आप चुनिंदा नेता, Rajasthan से मात्र दूसरे नेता थे जो वहाँ बोलने का मौका मिला।
नहीं, मैं बताऊँगा।
आने वाले वक्त में कांग्रेस पार्टी और विधानसभा चुनाव और ये गुटबाजी कैसे देखते हैं आप?
देखो, कांग्रेस के अंदर कोई गुटबाजी नहीं है, हमारा बड़ा परिवार है और बड़े परिवार के अंदर छोटी मोटी मनों की मुटाव ले लो या मनों का थोड़ा सा फ्रैक्शन समझ लो, ऐसा कोई बात नहीं है। बड़े परिवार के अंदर छोटा मोटा चलता रहता है, लेकिन हमारा टारगेट 2023 का विधानसभा चुनाव है।
हम्म।
उन 2023 के विधानसभा चुनाव में, क्योंकि हमें चार साल से ऊपर हो गए, इन चार सालों के अंदर हमने चाहे पिछला बजट पेश किया हो, वो बजट पेश किया, उससे पहले प्रदेश की जनता को, प्रदेश के किसान को हमने ये निवेदन किया कि हम जो बजट पेश कर रहे हैं वो पूरे Rajasthan के किसानों को समर्पित है।
हम्म। हम्म।
उस बजट के अंदर हमने करीब सेवेंटी एट थाउज़ेंड करोड़ रुपए किसान की बहबूदी, किसान की मजबूती के लिए हमने उसमें प्रावधान किए और वो धरातल पर आया।
हम्म।
आज Rajasthan प्रदेश का किसान शक्ति की ओर बढ़ रहा है, मजबूती की ओर बढ़ रहा है। ये जो बजट हमने पेश किया, उस बजट के अंदर पहले हमने निवेदन कर दिया प्रदेश के यूथ को, उन युवा और जवान को, कि ये पूरा का पूरा बजट प्रदेश के जवान के लिए समर्पित होगा, प्रदेश के यूथ के लिए समर्पित होगा।
हम्म।
इस बजट के अंदर हमने ऐसे प्रावधान किए हैं, चाहे उनको रोजगार देने की बात हो, चाहे नौकरियाँ देने की बात हो, कि हमारा प्रदेश का यूथ, हमारा प्रदेश का जवान यदि सशक्त और मजबूत नहीं होगा और प्रदेश का किसान यदि सशक्त और मजबूत नहीं होगा तो प्रदेश उन विकास की ऊंचाइयाँ छू नहीं सकता।
मतलब अब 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 ये यूथ और किसान हैं, इनसे क्या अपेक्षाएँ हैं कांग्रेस पार्टी की और खासतौर से रामेश्वर डूडी की? क्या अगला सीएम वापस सरकार रिपीट होने पर जाट बनना चाहिए या किसान कौम से बनना चाहिए?
देखो, ऐसा है कि आजकल हमारे समाज की मीटिंग थी, उस समाज के अंदर, क्योंकि आज़ादी को पिचहत्तर साल हो गए, इन पिचहत्तर साल के अंदर Rajasthan के अंदर जो जाट समाज है, जाट समाज की 25 परसेंट भागीदारी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज यदि आप जनगणना कराओ, क्योंकि हम जनगणना जो करवाते हैं वो जातिगत जनगणना हम चाहते हैं कि जातिगत जनगणना हो, पूरे देश के अंदर आवाज है। मेरी एक ही आवाज नहीं है, मेरे समाज एक ही आवाज नहीं है, पूरे देश की ये आवाज है कि जो जनगणना हो जाति के आधार पे हो।
हम्म।
Rajasthan के अंदर जिस दिन जातिगत आधार पे जनगणना होगी उस दिन पता लगेगा पूरे देश और दुनिया को कि जाट जो समाज है वो 25 परसेंट से ऊपर है, तो वो अपना हक चाहेगा।
हम्म। हम्म।
इसमें कोई वो उनकी जो है ना, अपने ये माने कि भी अपने अधिकार और हक के लिए आम आदमी लड़ता है, उसी हक और अधिकार के लिए समाज लड़ रहा है। उस समाज की मांग जो है वो आप सबको पता है।
बीजेपी का ये कहना है कि आप ही के समाज से सतीश पुनिया उनके प्रदेश अध्यक्ष हैं।
ये अच्छी बात है ना, समाज ने अपनी ताकत दिखाई है। आज दोनों पार्टियों के अंदर जो प्रदेश अध्यक्ष है, हमारे कांग्रेस के अंदर जाट समाज को दे रखा है प्रदेश अध्यक्ष, बीजेपी के अंदर इतिहास रचने का काम किया बीजेपी ने कि पहली बार हम्म।
हम्म।
जो जाट समाज का जो आता है तो जाट समाज को जो है ना प्रतिनिधित्व दिया। तो ये समाज की ताकत है। समाज चाहता है कि हमारा जो इन्वॉल्वमेंट है राजनीति क्षेत्र के अंदर जाट समाज कहीं कोई कम नहीं।
पर Bikaner ज़िले में तो डूडी साहब पिछली बार विधानसभा चुनाव में आपने देखा कद्दावर जाट नेता जो है वो चुनाव हार रहे हैं, कहीं उन पे भी मंथन हुआ, क्यों हारे वो?
देखो ऐसा है कि जाट समाज आज छत्तीस कौम को लेके चलने वाली कौम है। वो आ, सरल स्वभाव की है, वो पराक्रमी है, वो मजबूत है और आम आदमी की सहायता और मदद करने वाली कौम है।
हम्म।
उसमें हर कौम उससे जुड़ी हुई है कि आने वाले समय के अंदर चुनाव हारना और जीतना एक इलेक्शन की इक्वेशन बनती है।
हम्म।
उस इलेक्शन से जो है ना उस आ, कोई समाज का जो व्यक्तित्व हो वो चुनाव हारता है तो उसमें उसका आकलन नहीं किया जाता कि समाज का कोई भी व्यक्ति हारता है तो ये जो आज के समय के परिप्रेक्ष्य में अपन देखें तो ये एक इलेक्शन का इक्वेशन बनती है, उससे चुनाव हारते और जीतते।
हम्म। तो फाइनली क्या माना जाए, रामेश्वर डूडी और जाट समाज और ये अगले विधानसभा चुनाव में अगर वापसी करते हैं, कांग्रेस वापसी करती है, तो जाट को ही सीएम देखना चाहेंगे?
देखो समाज की मांग है कि पिछली बार जो कल पाँच तारीख को जो समाज के बहुत बड़ा महाकुंभ हुआ, उस महाकुंभ के अंदर समाज का एक एक प्रतिनिधि, समाज का एक एक जाया, उसकी ये मांग थी कि पिछहत्तर सालों के अंदर हमारी मांग जो है ना पूरी हो।
हम्म। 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 हम्म।
और मांग वाजिब है कहीं, उसमें खाली एक समाज नहीं, उसके साथ में जो छत्तीस कौम है वो भी ये चाहती है कि बड़ा समाज है, क्योंकि सहायता मदद करने वाला सरल मजबूत समाज है, तो उसके साथ में सब मिलकर और वो बड़ा समाज जो है सबको साथ लेके चलने वाला एकता और संगठन से काम करता है।
जी, शुक्रिया बातचीत के लिए। रामेश्वर डूडी, जिनका साफ कहना है कि इनके समाज का जो कुंभ हुआ है, एक तरह से उसके अंदर ये बात निकल कर आई है कि पिचहत्तर वर्षों से Rajasthan में किसान कौम का सीएम नहीं है, अगले चुनाव में उसके लिए इन्होंने प्रयास शुरू कर दिए हैं और सभी जाट नेता, चाहे किसान कौम हो, वो तमाम जो लोग हैं आने वाले चुनाव में कांग्रेस को रिपीट करवाने के लिए और अपना सीएम बनवाने के लिए कहीं न कहीं रण में उतर चुके हैं। सहयोगी शंकर सारस्वत के साथ रवि बिश्नोई एवं।